अबे टेकले ये अपने पिछवाडे से डीजे क्यों बजा रहा है बे तू भी पता दी दे कितीने मनाती आ है क्या ठीक है आदा पादा खेलते हैं जिसका पादा आएगा वो पादेगा ठीक है मुझे मंदूल है मैं तो तोले बतूले खा के आया हूँ मेला तिलंदल पूला है तो ठीक है स्टार्ट करते हैं आदा पादा नून सवादा बाबा जी का घोड़ा पादा अरे वह मेरी बारी हां तेली बाली अब तू पाद शिची तुम लोग यह क्या कर रहे हो पूरे क्लास में गंद फैला रखी है ए शिला आओ तुम भी हमारे साथ आदा पादा खेलो और आजू के बच्चे समीन से बात करो मुझसे मैं शरीफ खांदान की हूँ अरे जाओ जाओ बड़ी आई शरीफ खांदान वाली जो जो ज अगर तुम दोनों ने ये अश्लील बात बन नहीं की तो मैं पुलिस बुला कर तुम दोनों को हवाला के बन कर वादूंगी अरे शीला तुम तो नाराज हो गई कल से एक महने की गर्मी की चुट्टी हो रही है ना और आज इसकूल का आखरी दिन है तो आओ हमारे साथ लादू मेले भाई तुम अपनी नानी के गल गया ता इस बार मैं अपने नाना के घर जाओंगा और ऐसा धमाल मचाओंगा कि नाना को नानी यादा जाएगी लादू मेले भाई तुम वहां दाके मुदे बूल तो नहीं दाया बबलू मेरे भाई मैं तुझे भूल जाओं मैं होने नहीं दूंगा लादू मेले बाई अब मैं भी तनू तुम्हाले नाना को नानी याद लाने तुम्हाले नाना के घर जाना मेरे नाना को नानी याद लाने के लिए मैं ही काफी हूँ अरे भाई बच्चों सुनो सुनो सुनाईए सर सुनाईए मैं एक खुशकबरी सुनाने वाला हूँ खुशकबरी? कैसी खुशकबरी? आप मा बनने वाले हैं क्या? है? मैं मा किसे बन सकता हूँ? अगर बनूँगा भी तो बाप बनूँगा ना? आपके जैसे धीले लोग तो बाप बनी नहीं सकते क्योंकि पुर्जा धीला रहता है क्या? अरे सर इसको छोड़िये आप कुछ खुशखाबरी सुनाने वाले थे ना? खुशखाबरी ये है कि इस्कूल की गर्मी की छुट्टी एक महिना से घटा कर साथ दिन कर दी गई है सर सुभा सुभा ऐसी बैकी बैकी बाते कर रहे हैं आपका दिमाग खराब हो गया क्या? नहीं मुझे तो लगता है रात को जो पववाई नो ने पिया था उसका नशा अभी तक नहीं उतरा है देखो बच्चों अनाराज मत हो ऐसा है कि पूरे साल कोरोना के कारण इसकूल बंद था और अब जाके खुला है और जब अब जाके खुला है तो दुबारा से फिर एक महिने के लिए बंद कर देना सही बात नहीं है ना इसलिए गर्मी की छुट्टी सिर्फ साथ दिनों के लिए ही मिलेगी सार मैंने तो नाना के घर जाने का प्लान बना लिया है और मेरे साथ मम्मी भी जा रही है पापा भी जा रहे हैं और मैं भी जा रहा हूँ मुझे तो एक महिने की छुट्टी चाहिए देखो बेटे, एक महिने के छुटी लेकर नाना के घर नहीं जाते हैं सार, मैं अपने नाना के घर तो सिर्फ दस दिन के लिए ही जाओंगा साथ में मम्मी जा रही है, तो वो अपने माय के भी दस दिन के लिए ही जाएगी साथ में पापा जा रहे हैं तो वो अपने ससुराल चमपा मौसी से मिलने के लिए भी दस दिन के लिए ही जा रहे हैं हम तीनों को मिला कर तीस दिन हुए न सार तीस दिन तो हुए लेकिन छुटी साथ दिनों की ही मिलेगी जाना है तो जा नहीं जाना है तो मत जा, मैं तो जा रहा हूँ जाओ सर जाओ, न दाएं जाओ, न पाएं जाओ, सीधे भान में जा लादू मेले भाई, अब ता हो दा, क्या इतबाल हमें गल्मियों में तिलफ ताद दिनों दी तुटी मिले दी तो फिकर मत कर मेरे उजडे चमन, मैं तेरे टकले की और शीला की आती हुई जवानी की कसम खाके कहता हूँ मेरा नाम भी राजु दिग्रेट है, मैं प्रतिग्या करता हूँ कि अब मैं पूरे स्कूल को एक महीने की छुटी दिलफा कर रहूँगा और सर, क्या लाए हैं आज आप लंच में? लाली मेडन, आज हमारी घरवाली ने हमारे टिफिन में बर्गर पैट करके दिया है अडे वा, चलिए, शुरू कीजिए सर ने हमारी गर्मी छुट्टी हराम किया है ना, मैं सर का खाना हराम कर दूँगा तू ता कलेगा मेले भाई, देखता जा मेरे छिले हुए अंडे लादो मेले भाई, क्या निताना लगाया है तुमने एक डम तीदे दाके तल का खाना हलान तल दिया मेरे अंडर बहुत टैलेंट है, मगर घमंड जरासा भी नहीं करता हूँ अब चल अरे अरे क्या गिरा दिया सार, गिरने की आवाज से पूरे स्कोल में भूकंप सा मचा दिया है आपने लादू मेले भाई, देख नहीं लगो, तल का तिफिन गिल गया है और उनका पूला खाना बहबाद हो गया है सार, आपका टिफिन गिर गया, तो कोई बाप नहीं, आपका विद्यार्थी राजू अभी जिन्दा है आप मेरे टिफिन से खा लो, मम्मी ने मुझे दो रोटी और सबजी एक्स्ट्रा दी थी, बोली थी कि कि किसी गरीब को खिला देना एक जापड मारूँगा, तो तेरी सारी अमीरी हवा में कबूतर बनकर उड़ जाएगी मैं तुझे गरीब दिख रहा हूँ सार, अभी आपके पास खाने के लिए कुछ भी नहीं है, तो आपसे ज़्यादा कोई और गरीब थोड़े नहीं सार, गुस्सा ठोक दिजिए और सबजी सूंग लिजिए कितनी अच्छी खुश्बू आ रही है इससे, सूंगिये सर, सूंगिये क्या सूंगिये, इसमें कोई गन तो आई नहीं रही है अरे जोर से सूंगिये सर, मस्त प्याज लहसुन और गरम मसाला डाल कर मम्मी ने आलू पालक की सबजी बनाई है, ऐसी खुश्बू आएगी कि आप जिन्दगी भर भूल नहीं पाओगे अरे बाप रे, लगता है सर को कोरोना हो गया है, पहले इनको गंध नहीं आ रही थी, अब ये जोर जोर से खास रहे है बाप रे बाप, भाग बबलू भाग, वाली मेटम, आप भी ऐसे खड़े खड़े सर का मुह मत देखो, भागो बच्चों, एक बुड़ी खबर है, लगता है सर को कोरोना हो गया है, अभी हॉस्पिटल वाले उनको उठा कर ले कर गये हैं उनको कॉरेंटिन कर दिया गया है और पूरे स्कूल का सेनिटाइजेशन करने के लिए स्कूल को एक मैने के लिए बंद कर दिया है आज से सभी मास्क लगा कर ही रहेंगे, हाथ हमेशा धोएंगे और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करेंगे, ठीक है? लादू मेले भाई, तुम्हाले दिमाग का भी दवाब नहीं, ऐता प्लान बनाया कि एक मैने की तुत्ति कावाल दी लेकिन तुमने तिपिन में एता क्या लखा था, कि धीले से तुमने ते इजमेल नहीं आई, और दोल ते तुमने पे खाती आ दई अबे मेरे उजड़े चमन, ये राजु दी ग्रेट का सीक्रेट है, ये मैं तुझे नहीं बताऊंगा वैसे दोस्तों, क्या आप लोग बता सकते हो, कि मैंने तिपिन में क्या रखा था, कमेंट करके बता ना